Bihar में सत्ता परिवर्तन होने के साथ ही Bihar इस देश में काफ़ी तेज़ी से ट्रेंड करने लगा है। इसके पीछे कारण है कि सत्ता परिवर्तन के साथ ही नीतीश कुमार को प्रधानमंत्री के उम्मीदवार के रूप में लगातार अब उनकी चर्चा शुरू हो गई है और इस चर्चा ने देश भर में माहौल खड़ा कर दिया। इस माहौल को लेकर के भारतीय जनता पार्टी कहीं ना कहीं बैकफुट पर है, लेकिन इसके साथ ही भारतीय जनता पार्टी इतना जल्दी हाथ खड़े कर दे या हार मान जाए, ये थोड़ा असंभव है। भारतीय जनता पार्टी 2024 में नरेंद्र मोदी को एक बार फिर से प्रधानमंत्री बनाने की जिस मुहिम में आगे बढ़ रही थी, योजनाएं बना रही थी, उसको अचानक से नीतीश कुमार के पाला बदलते ही झटका लगा है। अब आप सोच रहे होंगे कि एक राज्य में सरकार बदलने से, जबकि कई राज्यों में भारतीय जनता पार्टी की सरकार है, कई राज्यों में अकेली सरकार है, कई राज्यों में वो सहयोगी दलों के साथ सरकार चला रही है, और ऐसी स्थिति में एकमात्र Bihar क्या कुछ कर जाएगा। तो आपको बता दें कि Bihar वो जगह है जहां राजनीति की जननी कहा जाता है और Bihar में यदि कोई चर्चा शुरू होती है तो वो देश के राजनीति को पलट देती है। ऐसा अक्सर देखने को मिला है और एक बार फिर से भारतीय जनता पार्टी को इसी बात का डर है कि कहीं ऐसा ना हो कि नीतीश कुमार के साथ जो ये महागठबंधन की नई टोली बनी है, ये 2024 में नरेंद्र मोदी के रथ को रोक न दे, क्योंकि इससे पहले भी Bihar ने कई बार कई नेताओं के रथ रोका है, जिसमें भाजपा भी शामिल है। आपको बता दें कि इन सारी बातों को लेकर के मिशन 35 को लेकर के जब अमित शाह Bihar के दौरे पर आ रहे हैं और ख़ास करके उनका निशाना नीतीश कुमार के उन संसदीय क्षेत्रों पर है जहां से नीतीश कुमार 2019 में जीत करके आए हैं, यानी नीतीश कुमार के 16 सीटों पर सीधे-सीधे नज़र है। यानी आप सीधी तौर पे समझ सकते हैं कि आने वाले लोकसभा चुनाव की तैयारियों में अमित शाह को Bihar सबसे ज़्यादा कठिन लग रहा है और यही कारण है कि यहाँ वो डेरा डाल रहे हैं। उनके आने से ठीक पहले कई तरह की बातें सामने आ रही हैं, लेकिन इन सब के बीच में हम आपको बता दें कि इस पूरे मुहिम को और अमित शाह को सीधी टक्कर देने के लिए एक बार फिर से नीतीश कुमार को साइड करके तेजस्वी यादव ने मोर्चा संभाल लिया है। आपको बता दें कि कई ऐसे क्षेत्र हैं जहां इस बार सीधी टक्कर देने के लिए तेजस्वी यादव अपने छत्रपों को, अपने योद्धाओं को तैयार कर रहे हैं। ऐसा ही एक क्षेत्र है मधेपुरा। मधेपुरा के बारे में आप बेहतर तरीके से जानते हैं, क्योंकि मधेपुरा को कहा जाता है कि रोम अगर पोप का है तो मधेपुरा गोप का है। यहाँ यादवों की तूती बोलती है और अक्सर यहाँ से कई नेता, यहाँ तक कि लालू प्रसाद ने भी अपना भाग्य आजमाया है, लेकिन शरद यादव जो कि एकमात्र ऐसे नेता हैं जो तीन राज्यों के तरफ से लोकसभा में प्रतिनिधित्व कर चुके हैं। मध्य प्रदेश के रहने वाले शरद यादव ने चार बार मधेपुरा का प्रतिनिधित्व किया है। इससे पहले वो अपने जिस राज्य के रहने वाले हैं उस राज्य में दो बार जबलपुर से प्रतिनिधित्व किया है लोकसभा का, और वहीं उत्तर प्रदेश के बदायूं से भी एक बार वो सांसद रहे हैं। इसका सीधा सा मतलब है कि Bihar ने शरद यादव को पूरी तरह से बिहारी होने का तमगा दे दिया है। अब इस जिस तरह से आपने देखा कि Bihar में एंट्री हो रही है अमित शाह की, उस एंट्री के पहले जहां ये चर्चा थी कि आखिर वो आकर के किस तरह का पोलराइज करेंगे, वोटों का ध्रुवीकरण कराएंगे, उससे ठीक पहले तेजस्वी यादव ने मोर्चा संभाल लिया है। 2020 की तरह महागठबंधन को लीड करने के लिए तेजस्वी यादव ने कमर कस लिया है और निश्चित रूप से तेजस्वी यादव भारी पड़ने लगे हैं अब वर्तमान देश के राजनीतिक माहौल में। आपको बता दें कि इन सारी बातों को लेकर के शरद यादव के बेटा शांतनु यादव, जिनको आप जान भी रहे होंगे, कुछ दिन पहले ही उन्होंने तेजस्वी यादव से मुलाकात की थी और मधेपुरा की चर्चा उन्होंने की थी। उन्होंने कहा कि पिताजी के चुनाव में कई बार मैं आ चुका हूं और पिछले 10 सालों से मैं मधेपुरा के लोगों से जुड़ा हुआ हूं, मधेपुरा के हर समस्या को मैं जानता हूं और साथ ही मधेपुरा की सेवा में मैं लगा हुआ हूं। अब पार्टी का निर्णय है कि पार्टी हमें कौन सा रोल देती है, लेकिन Bihar आने के बाद उन्होंने तेजस्वी यादव से मुलाकात की और मधेपुरा के लोगों को वो बधाई देने गए थे महागठबंधन सरकार बनने की। इसके साथ ही उन्होंने कई समस्याओं की चर्चा की और कहा कि मधेपुरा की समस्या बाढ़ की है, जिसको लेकर के उन्होंने बात भी किया है तेजस्वी यादव और सरकार से। इसके साथ ही उन्होंने सीधे तौर पे कहा कि आने वाले समय में नरेंद्र मोदी को रोकने के लिए पूरी तरह से तेजस्वी यादव युवाओं की फौज बना रहे हैं, उस फौज का हिस्सा बनने में मुझे खुशी होगी। आपको बता दें कि इन सारी बातों को लेकर के जिस जिस रास्ते से भारतीय जनता पार्टी आगे बढ़ना चाहती है, तेजस्वी यादव उस रास्ते पर अवरोध पैदा करना शुरू कर चुके हैं। सबसे पहले तो उन्होंने नीतीश कुमार को ही छटका दिया, जो भारतीय जनता पार्टी के बहुत बड़ा शॉकिंग बात थी। और अब इस सदमे से अभी उभर भी नहीं पाई है कि तेजस्वी यादव ने अमित शाह के सीमांचल दौरा से पहले ही सीमांचल में मोर्चाबंदी और घेराबंदी शुरू कर दी। हाल फिलहाल में ही सीमांचल को अपने कब्जे में करने के लिए उन्होंने ए I am I am के चार विधायकों को अपने तरफ बुलाया और अपने मंत्रिमंडल में भी शामिल कराया। सीधी तौर पे ये संदेश सीमांचल में तेजस्वी यादव ने दे दिया है कि आपके साथ और आपके हक हुकूक की लड़ाई हम ही लड़ सकते हैं। भारतीय जनता पार्टी वहाँ कहीं ना कहीं हिंदुत्व वर्सेस अन्य करना चाहती है, जिसको तेजस्वी यादव समझ गए हैं और वहाँ पूरी तरह से अपने छत्रपों को लगाने में लग गए हैं। अब देखने वाली बात होगी कि शरद यादव के पुत्र शांतनु, इससे पहले भी शरद यादव की पुत्री सुभाषिनी ने भी अपना भाग्य आजमाया है, लेकिन शांतनु जिस तरह से नज़र आ रहे हैं पॉजिटिव, उसे साफ लग रहा है कि कहीं ना कहीं तेजस्वी यादव की तरफ से उन्हें साइन मिल गई है और भारतीय जनता पार्टी को कड़ी टक्कर देने के लिए वो पूरी तरह से कमर कस चुके हैं। जुड़े रहिए Bharat Live के साथ। ऐसे ही खबरों के लिए हम लगातार प्रयास करते रहते हैं। आपकी नज़र Bharat Live पे होनी चाहिए, क्योंकि खबरें तो आपको यहीं मिलेंगी। बहुत बहुत धन्यवाद। अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली, nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।